ये कहानी है तीन दोस्तों हैरी, हरमाइनी और रॉन की। रॉन हरमाइनी को मन ही मन पसंद करता था। एक दिन उसने देखा कि हैरी और हरमाइनी बात कर रहे हैं, तो उसे लगा कि इन्हें इंटरप्ट नहीं करना चाहिए और वो बाहर चला गया। लेकिन जब वो शाम को वापस आया तो उसे लगा कि मैं पूछता हूँ कि वो दोनों क्या बात कर रहे थे। तो वो हरमाइनी के पास जाता है और बोलता है, हरमाइनी हैरी क्या बोल रहा था? अब हरमाइनी के पास दो ही ऑप्शंस हैं, या तो वो वही बोल दे जो हैरी ने बोला था, या फिर वो हैरी की बातों को अपने शब्दों में बोल दे। तो ये जो दो ऑप्शंस हैं, ये दोनों ऑप्शंस अलग-अलग हैं, मतलब बोलने का तरीका अलग होगा। तो पहला ऑप्शन, अगर वो वही बोल दे जो हैरी ने बोला था, वो कहलाएगा Direct speech. तो वो क्या बोलेगी, Harry said I am tired. तो ये Direct speech है, ये बात हैरी ने बोली थी, I am tired, तो उसने उसे इन्वर्टेड कॉमास के अंदर रख दिया। मतलब बोलते वक्त तो ये समझ में नहीं आता, बट लिखने में आपको दिखेगा। अब अगर वो अपने शब्दों में उसी बात को बोलेगी तो वो बोलेगी Harry said that he was tired. तो यहाँ पर that he was tired, ये हो गया Indirect speech. इसमें क्या चेंजेस हुए देखिए, आई का ही हो गया है, एम का वॉज हो गया है और that extra जुड़ा है और इन्वर्टेड कॉमास हट चुके हैं। तो ये Direct speech, ये Indirect speech, बस यही चीज़ है। एक और एग्जाम्पल देखिए, Harry said to me direct, मतलब जैसे हैरी ने बोला वही बोलने जा रही है। I am going to sleep, ये बात हैरी ने बोली थी और इसी बात को जब वो अपने शब्दों में बोलेगी तो बोलेगी Harry told me that he was going to sleep. यहाँ भी देखिए आई का ही हो गया, एम की जगह वॉज हो गया, that extra जुड़ा और सेड टू की जगह टोल्ड कर दिया हमने। तो ये जो चेंजेस हैं यही आपको समझने हैं, बस इतना सा ही है कि इससे आप Direct Indirect Speech समझ जाएंगे। तो Indirect Speech को ही reported speech बोलते हैं। तो आप कंफ्यूज ना हो कि reported speech क्या है, जब आपने रिपोर्ट कर दिया, नरेट कर दिया, ठीक है। तो ओवरऑल आज आप सीखने वाले हैं narration, और Guys ये टॉपिक टिपिकल है बट आज मैं आपके लिए बिल्कुल आसान बनाने वाली हूँ। आपके एग्जामिनेशंस में इस तरीके से सवाल आते हैं कि आपके सामने या तो Direct speech या फिर Indirect speech लिखा होगा और चार ऑप्शंस होंगे, आपको पिक करना होगा कि कौन सा है, ठीक है। अब यहाँ ये Direct speech है, अब इसमें से इनका Indirect speech कौन सा है, बिल्कुल समय नहीं लगेगा, ज़्यादा से ज़्यादा आपको तीन से चार सेकंड में आंसर मिल जाएगा। अब जैसे इसका है, मैंने पढ़ा they said we will not be leaving the court without justice. अब इसका आंसर अगर मैं यहाँ ढूंढूंगी तो इसका आंसर है they said that they would not be leaving the court without justice. Answer D सही है। ये मैंने कैसे किया ये आप भी कर लेंगे इसी तरीके से। अब देखिए he said I washed my shirts yesterday, इसका आंसर हो जाएगा he said that he had washed his shirts the day before. तो ये इसका आंसर सही है सी। इसी तरीके से आगे Roshni said to Riya why are you scribbling on the wall. So Roshni asked Riya why she was scribbling on the wall, इसका आंसर है डी। आगे है he said to his father please increase my pocket money. He requested his father to increase his pocket money.
इतनी ही जल्दी आप भी आंसर निकाल लेंगे अगर आप इस वीडियो में एंड तक बने रहते हैं तो। Guys, सिर्फ ये एक वीडियो और narration आपकी मुट्ठी में, अब से आपके लिए भी Direct indirect chutkiyon ka khel ho jayega, बिल्कुल मैजिक लगेगा आपको। सिर्फ और सिर्फ एक वीडियो में मैं आपको सारे concepts दे रही हूँ, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहें, सभी चीज़ों को बहुत ही ध्यान से समझें और अपनी प्रैक्टिस ज़रूर डालें। मतलब ये समझने के बाद आपको खुद से प्रैक्टिस करनी होगी। आप पिछले साल के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर लीजिए, मतलब इतनी प्रैक्टिस कर लेंगे अगर आप तो बिल्कुल पक्का है कि आप अपने एग्जाम्स में फुल मार्क्स स्कोर करेंगे। देखिए, अगर आप एग्जाम से एक दिन पहले भी देख रहे हैं ना तो भी आप फुल मार्क्स स्कोर कर सकते हैं अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देख लेते हैं तो। Guys, ये वीडियो पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, प्रॉमिस कीजिए कि वीडियो में एंड तक बने रहेंगे और शेयर करेंगे। Let's begin. Guys देखिए, इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि सेंटेंसेस कितने तरीके के होते हैं। तो सेंटेंसेस होते हैं पांच तरीके के। ये सेंटेंसेस जानना इसलिए ज़रूरी है, जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर सेंटेंसेस आएंगे वो इन्हीं पांच तरीके के सेंटेंसेस होंगे। तो जब आप इनके रूल्स जानते रहेंगे तो आप बहुत ही आसानी से इन्वर्टेड कॉमा खोल के उन्हें Indirect Speech में कन्वर्ट कर पाएंगे। तो पांच तरीके के सेंटेंसेस में पहला है डिक्लेरेटिव सेंटेंस, जिसमें स्टेटमेंट्स आते हैं, मतलब कथन, इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों आ जाता है। फिर आता है इंटरोगेटिव सेंटेंस, जिसमें क्वेश्चन पूछते हैं। फिर है इंपेरेटिव सेंटेंस, जिसमें रिक्वेस्ट और कमांड, मतलब प्रार्थना या फिर ऑर्डर होता है। फिर एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, जिसमें एक्सक्लेमेशन मतलब इमोशन, भावना व्यक्त होती है। फिर है ऑप्टेटिव सेंटेंस, जिसमें विश, प्रे और कर्स, मतलब श्राप, प्रार्थना, इच्छा, ये सब इसके अंतर्गत आते हैं। Guys, उसके आगे हम बढ़ेंगे, जो हमारा थंब रूल है, सबसे पहला रूल है Direct से indirect में कन्वर्ट करने का, वो है वर्ब को बैक शिफ्ट करना। बैक शिफ्ट करना मतलब जैसे अभी प्रेजेंट चल रहा है तो बैक शिफ्ट करेंगे तो हम पास्ट में जाएंगे। तो जो भी बातें प्रेजेंट में बनी हुई हैं उन्हें हम पास्ट में लेकर जाते हैं और इसमें मुश्किल कुछ भी नहीं है। आप जानते हैं कि ये जो प्रेजेंट सिंपल है, इससे पहले क्या आ रहा है, पास्ट सिंपल, राइट। तो वैसे यहाँ ये प्रेजेंट सिंपल है, अब हम इसको ले जाएंगे पास्ट सिंपल में। सो do does अगर है तो उसे हम डिड में कन्वर्ट कर देंगे, लुक और फील है तो उसे हम लुक्ड और फेल्ट में कर देंगे। तो अगर मैं बात करूँ इन चीज़ों की, अगर इसमें कंफ्यूजन है तो Direct indirect समझना मुश्किल है, मतलब टेंस आपको आने ही चाहिए। तो Guys, टेंस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है जिसमें आप एक घंटे में सभी टेंसेस सीख जाते हैं, तो वो भी मैजिकल वीडियो है, उसे आप ज़रूर से देख लेना, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो बस उस वीडियो को अगर आप देख लेंगे तो टेंस क्लियर हो जाएगा, फिर आप यहाँ Direct indirect समझ लेंगे। तो देखिए, प्रेजेंट सिंपल मतलब प्रेजेंट इंडेफिनिट को हम ले गए पास्ट इंडेफिनिट में, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है तो हम ले जाएंगे उसे पास्ट कंटिन्यूअस में, मतलब एम is are है तो उसे वॉज वर में चेंज करना है। प्रेजेंट परफेक्ट को ले जाएंगे पास्ट परफेक्ट में, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस है तो उसे ले जाएंगे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। पास्ट सिंपल आ जाए तो क्या करें, मतलब पास्ट इनडेफिनिट, तो उसे आप ले जाएंगे एक उसके नीचे वाला छोड़ के उसके नीचे, मतलब पास्ट इनडेफिनिट को आप ले जाएंगे पास्ट परफेक्ट में, और पास्ट कंटिन्यूअस को आप ले जाएंगे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में।
बहुत ही आसान है, आप एग्जाम्पल्स में और अच्छे से समझ लेंगे। अब एक चीज़ और समझिए कि अगर कैन है, अब मॉडल वर्ब्स आ जाएं तो क्या करें, कैन का कुड बना देंगे, विल का वुड बना देंगे, मे का माइट बना देंगे, हैव टू का हैड टू बना देंगे। ये तो यहाँ तक क्लियर है। मस्ट है तो मस्ट ही रहने दे सकते हैं, या तो हैड टू बना देंगे उसको। कैन है तो कुड बना देंगे, ये तो आपने ऊपर ही देखा था, ठीक है। अब है आगे कुड, अगर ये आ जाए तो हम क्या करें, जो आपने देखा कि यहाँ हमने कन्वर्ट किया, अगर यही आ जाए तो क्या करना है, तो उन्हें बैक शिफ्ट नहीं करना, चेंज नहीं करना। मतलब कुड है तो कुड ही लिख देना है, might, would, should, ought to, इन सबको एज इट इज़ वैसे ही लिख देना है। उसी तरीके से दो अभी बचे हुए थे, अगर पास्ट परफेक्ट या फिर पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस ही आ जाए तो क्या करें, तो इन्हें भी आप चेंज नहीं करेंगे, आप इन्हें ऐसे ही यूज़ कर लेंगे। तो पास्ट इनडेफिनिट के लिए आप पास्ट परफेक्ट में ले जाएंगे, बट पास्ट परफेक्ट आ जाए तो आप उसको चेंज नहीं करेंगे। अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशंस डायरेक्टली आपके फ़ोन पर तुरंत पहुंचे और आप तुरंत मेरे वीडियो को देख पाएँ। तो अब हमारा रूल नंबर टू है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, चेंज द प्रोनाउंस। प्रोनाउंस क्या होते हैं, I, we, you, they, he, she, it. इनमें पर्सन अलग अलग डिवाइडेड है। फर्स्ट पर्सन है आई वी, ठीक है, यू जो है ये सेकंड पर्सन है, ही, she, it और दे थर्ड पर्सन है। तो इन्हें हम कैसे चेंज करेंगे, और ये हम बात कर रहे हैं यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमास के अंदर जो सब्जेक्ट यूज़ हुआ होता है, इसको हमें डिसाइड करना होता है कि ये चेंज किसके अकॉर्डिंग होगा। अब यहाँ जो मैं बोल रही हूँ कि आई और we subject के अकॉर्डिंग चेंज होगा, मतलब इस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। देखिए ये जो वर्ब है ये रिपोर्टिंग वर्ब कहलाती है, ठीक, रिपोर्टिंग वर्ब। तो इसके पहले जो इंसान का नाम यूज़ हुआ हो या फिर प्रोनाउन यूज़ हुआ हो, उसके अकॉर्डिंग हम इसको बदलते हैं। तो आई और वी है तो हम सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदलेंगे, ठीक है। हमेशा ध्यान रखें, आई या वी आए तो इसके अकॉर्डिंग बदलना है, यू आएगा तो ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदलना है। देखिए यहाँ ऑब्जेक्ट लिखा है, लेकिन वो ओ है कहाँ, यहाँ ऑब्जेक्ट है कहाँ। रॉन सेड, अगर कुछ भी नहीं है तो यहाँ माना हुआ है टू मी, ठीक है, क्या माना हुआ है, टू मी। अगर किसी का नाम होता यहाँ पर या फिर रॉन सेड टू हिम होता तो ठीक है, अगर किसी और से बात करता तो ऑफ कोर्स वहाँ पर वो लिखा होता। अगर कुछ नहीं लिखा हुआ है तो उसने मुझसे कहा, ये समझ लेंगे। So Ron said to me, तो अगर यहाँ पर यू होता ना तो ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, मतलब इसके अकॉर्डिंग चेंज होता और यहाँ पर हम उसको आई बना देते, क्योंकि ये मी है तो मी का जो सब्जेक्ट फॉर्म है वो आई है। तो ये आप समझ गए, आई वी है तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, यू है तो यहाँ जो ऑब्जेक्ट होगा उसके अकॉर्डिंग, और अगर ही, she, it या फिर दे आता है तो नो चेंज, कुछ चेंज नहीं करना, मतलब ही आए शी आए उसको आप ही शी यहाँ पर उसी तरीके से लिख लेंगे। अब इस चीज़ को याद कैसे रखें, तो एक प्यारा सा फॉर्मूला है one two three S O N, सन याद रख लीजिए। तो वन S two O three N, N मतलब नो चेंज, एस मतलब सब्जेक्ट और ओ मतलब ऑब्जेक्ट। सो 1 2 3 एस ओ एन, ऐसे याद रखेंगे, याद रहेगा। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। अब रूल नंबर 3, क्या क्या चीज़ें हम बदलते हैं। Change time and place related words, समय और जगह, क्योंकि जब आप पास्ट की बात कर रहे हैं तो वो बदल जाएगा। कैसे बदलेगा? अगर उसने बोला था नाउ, तो अब समय बीत गया, पास्ट की बात कर रहे हैं तो आप यूज़ करेंगे देन, या फिर एट दैट टाइम, उस समय, या फिर at the time. At the time का मतलब भी वही होता है, उस समय। अगर टुडे है, अब उस व्यक्ति ने उस दिन बोला था तो टुडे बोला था, अब इतने दिन बीत गए तो हम टुडे तो बोल नहीं सकते, हम दैट डे बोलेंगे। अगर उसने हियर बोला था तो हम देयर बोलेंगे, उसने दिस बोला था तो हम दैट बोलेंगे, उसने अगो बोला था तो हम बिफोर या फिर अर्लियर बोलेंगे, उसने टुनाइट बोला था मतलब आज रात तो हम दैट नाइट बोलेंगे, उसने यस्टरडे बोला था तो हम बोलेंगे द प्रीवियस डे, पिछला दिन, या फिर द डे बिफोर। अगर उसने टुमारो बोला था तो हम बोलेंगे द नेक्स्ट डे या फिर द फॉलोइंग डे या फिर द डे आफ्टर। मतलब ये आप याद कर लोगे। लास्ट नाइट अगर उसने बोला था तो यहाँ हम Indirect Speech में क्या बोलेंगे, द नाइट बिफोर या द प्रीवियस नाइट। अगर लास्ट मंथ बोला था तो हम बोल देंगे द मंथ बिफोर या फिर द प्रीवियस मंथ। अगर यहाँ वीक हो जाए तो आप वीक यूज़ कर लेंगे। अगर नेक्स्ट वीक बोला था तो हम बोलेंगे द फॉलोइंग वीक। ठीक है, तो ये आपको कन्वर्ट करने और ये आपको याद कर लेने हैं, तभी आप आसानी से कर पाएंगे। Now our rule number 4 is what to keep in mind. क्या आपको दिमाग में रखना है, ये आपको दिमाग में रखना ही रखना है, वरना पक्का गलती हो जाएगी। आपने ये तो सीख लिया कि क्या चीज़ बदलनी है, अब बारी है ये सीखने की कि कब आपको नहीं बदलनी है कुछ चीज़ें। आपको ध्यान रखना है रिपोर्टिंग वर्ब पे। ठीक, रिपोर्टिंग वर्ब मैंने आपको बताया क्या होता है, जो इन्वर्टेड कॉमा के पहले ही जैसे he said ये सब यूज़ हुआ है तो सेड जो है रिपोर्टिंग वर्ब है, उस पर आपको ध्यान रखना है। एक ऐसी सिचुएशन है जबकि आप बैक शिफ्ट नहीं करते हो वर्ब टेंस को, तो वो क्या है देखिए, अगर रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट या फिर फ्यूचर में हो, ठीक, अभी आप देख रहे थे he said, ये तो पास्ट में है, सेड है। अगर ही सेज हो या फिर ही विल से हो तो ये प्रेजेंट और फ्यूचर हो गया, तब आप बैक शिफ्ट नहीं करेंगे। इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो लिखी हुई बात है वो जनरल ट्रुथ या फिर अभी भी सच हो, मतलब जनरल ट्रुथ हो जो कि सच ही है जिसे आप बदल नहीं सकते, या फिर अभी भी सच हो वो चीज़, तो जो चीज़ उसने बोला था वो अभी भी वैसे ही है, तो भी आप नहीं बदलेंगे, बैक शिफ्ट नहीं करेंगे, पास्ट में नहीं जाएंगे। जब आप तुरंत रिपोर्ट कर रहे हो तो भी आप बैक शिफ्ट नहीं करते। एग्जामिनेशन में अगर सिचुएशन ऐसी एक समझ में आ रहा है कि तुरंत रिपोर्ट कर रहे हैं, तब आपको इस बात का ध्यान रखना होगा।
तो देखिए अब हम आ जाते हैं डिक्लेरेटिव सेंटेंस के लिए। वो तो आपने समझ लिया कब कब आपको नहीं बदलना है। तो अब हम आ गए डिक्लेरेटिव सेंटेंस को समझेंगे। जैसे ये सेड है, ठीक, तो इसको हम एज इट इज सेड लिख देंगे। अगर सेड टू के बाद समवन कुछ लगा हुआ है वहाँ पे, तो हम सेड टू को टोल्ड में बदल देंगे और साथ में वो समवन ऐसे ही उतार लेंगे। अब ये है आपका प्रेजेंट में सेज टू, सेज टू अगर आएगा तो आप टेल्स कर देंगे, मतलब उसके बाद कोई होगा। से टू है तो टेल कर देंगे, मतलब हम से को टेल में बदलते हैं, लेकिन अगर उसके बाद टू लगाकर कुछ और लिखा हुआ है तो ठीक है। हम कभी भी सेट समवन नहीं करते, वो गलत हो जाता है और यही गलतियां होती हैं। आप सेट समवन नहीं बोलेंगे, सेट टू समवन बोलते हैं। ओके, सो सेट समवन गलत हो जाएगा। रिमूव इन्वर्टेड कॉमास, अब क्या करना है, आपने ये चेंज कर देना है समझ के। अगर इन्वर्टेड कॉमास हैं तो उन्हें हटा देना है, उसकी जगह दैट यूज़ करना है। डिक्लेरेटिव सेंटेंस की बात कर रही हूँ। फिर आपको प्रोनाउंस को चेंज करना है, फिर आपको वर्ब को बैक शिफ्ट करना है, जो टेंस होगी वो बदलेंगे। फिर आपको time and place related words हैं तो वो बदलने हैं। एग्जाम्पल देखते हैं। He said I feel fine, उसने कहा आई फील फाइन। तो अब क्योंकि सेड के बाद कुछ और नहीं है तो हम सीधे सेड उतार लेंगे। ही सेड, अब दैट जो है स्पोकन इंग्लिश में तो ऑप्शनल होता है, स्पोकन इंग्लिश में ज़्यादातर दैट का यूज़ नहीं होता। आप ही सेड के बाद Direct ये बोल सकते हैं, बट रिटन इंग्लिश में एग्जामिनेशन में आपको लिखना है ही सेड दैट। अब आई है तो इसके अकॉर्डिंग चेंज होगा ना, फर्स्ट पर्सन है, सो आई का हम ही के हिसाब से चेंज करेंगे, ही हो गया। फिर फील है, प्रेजेंट इनडेफिनिट का वर्ब है, इसको हम पास्ट इनडेफिनिट में ले जाएंगे, सेकंड फॉर्म यूज कर लेंगे, ही फेल्ट, बाकी की चीज़ें ऐसे ही लिख दी। He said he felt fine, he said that he felt fine. Clear. अब है she said to me, अब सेड टू है तो हम इसे टोल्ड कर देंगे। She said to me को हमने बना दिया she told me, फिर इन्वर्टेड कॉमा हटा के दैट लिखा, क्योंकि शी है थर्ड पर्सन, नो चेंज, हम इसको ऐसे ही लिख लेंगे। लेकिन बैक शिफ्ट तो होगा ना टेंस, तो ये इज है तो हम इसको पास्ट में ले जाएंगे, वॉज हो जाएगा। वेरी बिजी, अब ये दिस है तो दिस को हम चेंज कर देंगे, दैट वीक हो जाएगा। क्लियर, सिंपल है। अब है दे सेड टू हिम, तो सेड टू को टोल्ड किया, दे टोल्ड हिम, फिर इन्वर्टेड कॉमा हटाया, दैट लगाया। अब यू है, यू किसके हिसाब से चेंज होगा, ऑब्जेक्ट के हिसाब से, तो यहाँ हिम है तो हम उसका जो सब्जेक्टिव केस है वो लिखेंगे ही। सो यू को हमने हिम से चेंज किया, ही बनाया। अब ये आर है, पास्ट में जाएंगे क्योंकि अब ये यू नहीं रह गया ना, ही रह गया, तो हम वर ना यूज़ करके वॉज यूज़ करेंगे जो इसके साथ जाता है। So he was going to play. अब ये टू नाइट को हम क्या कर देंगे, दैट नाइट। क्लियर। अब है अगला, ही सेड टू मी को कर दिया he told me. I will है यहाँ पे, अभी तो आपने देखे हम बैक शिफ्ट कर रहे थे, विल को हम क्या करते हैं, वुड बना देते हैं, सिंपल। आई को हम चेंज करते हैं इसके अकॉर्डिंग, तो ही हो जाएगा he told me that he would leave for Delhi. अब ये टुमारो है तो क्या कर देंगे हम, द डे आफ्टर। क्लियर।
आगे और सेंटेंसेस देखते हैं। He said she has finished her homework. अब ये है प्रेजेंट परफेक्ट, तो हम क्या करेंगे, he said that she, अब हैड कर देंगे बस, क्योंकि she change होगा नहीं। He said that she had finished her homework. अगला है Kiara said she has been listening to music. तो हैज को बस हैड करना है आपको, शी को वैसे ही रखना है। बन गया Kiara said that she had been listening to music. फिर है he said my friend gave me a book. He said that, अब ये माई है, देखिए आई को भी आप चेंज करते हैं, माई भी तो आई की फैमिली है, ये भी इसी के अकॉर्डिंग चेंज होगी। तो ही के लिए हम अगर माई को बदलेंगे तो क्या बनेगा, हिज बनेगा। सो his friend, अब ये गेव है पास्ट इनडेफिनिट है, इसे हम ले जाएंगे पास्ट परफेक्ट में, ये हो जाएगा हैड गिवन। फिर ये मी है, ये भी इसी के अकॉर्डिंग चेंज होगा, तो हम इसकी जगह यूज़ करेंगे हिम, क्योंकि वहाँ ही है। So given him a book. Clear. अब है my brother said they were living in Delhi. So my brother said that, they को हम चेंज नहीं करेंगे, वैसे ही उतारेंगे, बट वर है तो इसको हम ले जाएंगे, कहाँ ले जाएंगे, ये वर लिविंग है मतलब पास्ट कंटिन्यूस, तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस में ले जाएंगे, हैड बीन कर दिया, had been living in Delhi. Guys क्या आपने मेरा ऐप इंस्टॉल किया? मेरे ऐप का नाम है English Connection. आप प्ले स्टोर पर जाएं, English Connection टाइप करें, ऐप को इंस्टॉल करें, वहाँ भी चीज़ें हैं, आप डेली कुछ ना कुछ नया सीखेंगे। आगे he said I had gone home. अब ये खुद ही पास्ट परफेक्ट है तो इसे हमें नहीं बदलना है, केवल इसको हम बदल देंगे इसके अकॉर्डिंग। तो ये हो जाएगा he said that he had gone home. She said I will, तो she said that, अब आई चेंज होगा इसके अकॉर्डिंग हो जाएगा she will का कर दिया वुड, फिनिश ऐसे ही लिखा, दिस का दैट कर दिया, बाकी बातें वैसे ही। Rohan said he can not leave, can को चेंज करते कुड में, रोहन सेड that he, क्योंकि चेंज नहीं होगा ऐसे ही उतारेंगे, could not leave. हमेशा ध्यान रखें इन्वर्टेड कॉमास हट जाएंगे, लास्ट में फुल स्टॉप आ रहा है, यहाँ ये कैपिटल है बट क्योंकि यहाँ ये उसी सेंटेंस का हिस्सा है तो स्मॉल से लिख रहे हैं। Rohan said I may come home, may का हमें माइट करना है। रोहन सेड that, अब ये आई को हम चेंज करेंगे रोहन के अकॉर्डिंग, ही हो गया might come home. Clear. He said you must study, अब मस्ट का क्या है कि हम मस्ट कर सकते हैं या फिर हैड टू कर सकते हैं। तो he said that, अब यू को हम चेंज करेंगे, अगेन देखिए यहाँ पर कुछ भी नहीं है, मतलब टू मी माना हुआ है, so he said to me है तो मी के हिसाब से हम इसे आई कर देंगे क्योंकि यू यहाँ से चेंज होगा। He said that I must study और he said that I had to study. Kiara said I have to go now, तो हैव को हम चेंज करते हैं हैड में। कियारा सेड that, अब आई चेंज होगा कियारा के according, she had to go, अब नाउ का हमने कर दिया then. Clear. He said she could be in the kitchen, could आए तो कुड को चेंज ही नहीं करना है। So he said that she could be in the kitchen, same ही है, केवल दैट हमने लगाया है इन्वर्टेड कॉमास को हटा के।
तो डू नॉट बैक शिफ्ट जो था, जिसमें हमने बात की कि कब नहीं करना है, so reporting verb in the present और फ्यूचर, ये मैंने आपको बताया। तो वो जो हमारा रूल नंबर फोर था कि आपको ध्यान क्या रखना है। देखिए जब सेड आया तब तो आपको चेंज करना ही है, लेकिन सबसे पहली नज़र आपकी इसी पर होनी चाहिए रिपोर्टिंग वर्ब पे। अगर ये सेज है तो हम इसके अंदर टेंस बैक शिफ्ट नहीं करने वाले। सो ही सेज और सारी चीज़ें होंगी, इन्वर्टेड कॉमा हटा, दैट लगाया हमने, आई को हमने ही के अकॉर्डिंग कन्वर्ट किया, ही हो गया, लेकिन विल को हम वुड नहीं करेंगे क्योंकि हमारी ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है ये प्रेजेंट में है। So he says that he will come. अब यहाँ my students say to me you are the best. My students, अब से टू को हम हटा देंगे और इसकी जगह टेल कर देंगे क्योंकि यहाँ मी था तो हम बदल देते हैं। My students tell me that लगाएंगे इन्वर्टेड कॉमा हटा के, यू को हम आई के अकॉर्डिंग चेंज करेंगे, आई करेंगे, लेकिन टेंस को बैक शिफ्ट नहीं करेंगे, मतलब हम आई के साथ वॉज नहीं यूज़ करेंगे, एम ही यूज़ करेंगे क्योंकि ये जो है हमारा ये प्रेजेंट में है। So I am the best. अब देखिए फ्यूचर में है यहाँ पर reporting verb, you will say I want to learn English. So you will say that, I को हम कन्वर्ट करेंगे यू के according, you want to learn English, हम टेंस को बैक शिफ्ट नहीं करेंगे। क्लियर? उसके अलावा जनरल ट्रुथ हो या फिर अभी भी सच हो या फिर जस्ट रिपोर्ट कर रहे हो आप। अब उसका एग्जाम्पल देखते हैं। My mother said the earth is round. The earth is round मतलब पृथ्वी गोल है, ये बात तो सच है, जनरल ट्रुथ है, तो हम चेंज नहीं करेंगे, हम बोलेंगे my mother said that the earth is round. आप ये नहीं कह सकते द अर्थ वॉज राउंड क्योंकि ये जनरल ट्रुथ है, बदल नहीं सकते आप, वही रख दिया। He said she is in seventh standard, तो जब उसने ये बात बोली थी तब वो सेवेंथ स्टैंडर्ड में थी, अभी भी वो सेवेंथ स्टैंडर्ड में है, तो ये बात अभी भी सच है, तो इसे भी हम चेंज नहीं करेंगे, हम बोलेंगे he said that she is in seventh standard. अगर एक दो साल बाद बता रहे हैं तो हम इसको वॉज कर सकते हैं, तो सिचुएशन क्लियर रहेगी तो आपको ध्यान देना है इस चीज़ का, वरना आप इसको कन्वर्ट कर दीजिएगा अगर सिचुएशन कुछ नहीं दी हुई है। He said I am coming home. अब यहाँ सिचुएशन ये है कि आपको फ़ोन आता है, आप फ़ोन पिक करते हो, आपका भाई है मान लीजिए, वो कहता है मैं घर आ रहा हूँ। जैसे ही आप फ़ोन रखते हो आपकी मम्मा आती है, पूछती हैं कि किसका फ़ोन था, तो आप बोलते हो भाई का, वो बोलते भाई क्या बोल रहा था, तो आप बोलते हो he said that he is coming home. तब आप ये नहीं बोलोगे ही वॉज कमिंग होम, क्योंकि तुरंत ही तो रिपोर्ट कर रहे हो, अभी भी वो चीज़ सच है, राइट। तो आई को चेंज करेंगे, ही कर दिया हमने इसके अकॉर्डिंग, लेकिन हम प्रेजेंट को पास्ट में नहीं ले जाएंगे, ही के साथ इज लगा देंगे बस, he is coming home. Clear? अब आपने डिक्लेरेटिव सेंटेंसेस आसानी से समझ लिए और सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस उस पर आते हैं, इतना क्लियर हो गया। Guys अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशंस टाइम पे मिलें। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो आप किसी डायरी में या फिर नीचे कमेंट सेक्शन में सेंटेंसेस खुद से लिखकर प्रैक्टिस ज़रूर करें। और अगर आप चाहते हैं कि मैं grammar पर और वीडियोज़ लेकर आऊँ तो आप कॉमेंट सेक्शन में दिल मांगे मोर ज़रूर लिखेगा।
अब आते हैं इंटरोगेटिव सेंटेंस पे जिसमें क्वेश्चंस पूछते हैं, तो इनके रूल्स को देख लीजिए। अब हम सेड और सेड टू के जगह जो अभी हम टोल्ड यूज़ कर रहे थे वहाँ हम आस्क्ड का यूज़ करेंगे। आस्क्ड मतलब पूछना, या फिर इंक्वायर्ड का यूज़ करेंगे या फिर वांटेड टू नो का यूज़ करेंगे। ओके, डोंट यूज़ दैट। अब जो हम इन्वर्टेड कॉमास को हटा के दैट से सेंटेंसेस को जोड़ रहे थे, अब हम अब हम दैट को यूज़ नहीं करेंगे, क्या यूज़ करेंगे वो देखिए। फॉर येस नो क्वेश्चन, जिसमें ये होता है कि क्या तुम ऐसा कर रहे हो, तो हाँ या ना में जवाब आता है, राइट। तो जब ऐसा सवाल आ जाएगा तो आप इफ़ या फिर वेदर का यूज़ करेंगे, दोनों में से किसी का भी कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इन्वर्टेड कॉमा को हटा के आप इसका यूज़ करेंगे, न कि दैट का। और अगर डब्ल्यू एच क्वेश्चंस हैं, ठीक है, जिसमें डिटेल आप देते हैं, जिसमें वाई, हाउ ये सब होता है, वहाँ आप उसी डब्ल्यू एच वर्ड को यूज़ कर लेंगे दोनों सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए, दोनों क्लॉजेस को जोड़ने के लिए। मतलब दैट ना यूज़ करके इफ़ या वेदर यूज़ करना है या फिर वही क्वेश्चन वर्ड यूज़ कर लेना है। क्वेश्चन मार्क हट जाएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। आप इंटरोगेटिव सेंटेंस जो आपके इन्वर्टेड कॉमा में है, जैसे आर you playing है यहाँ पे, तो ये क्वेश्चन मार्क हट के आपका फुल स्टॉप आएगा। मतलब हम क्वेश्चन को स्टेटमेंट बना देंगे, अफर्मेटिव में कन्वर्ट कर देंगे, इस बात पर ध्यान रखिएगा। तो देखिए, ही सेड टू कियारा, हो सकता है यहाँ आस्क्ड पहले से रहे तो भी आप आस्क्ड ही लिखेंगे, ठीक है। He said to Kiara are you playing, so आपने सेड टू को आस्क्ड कर दिया क्योंकि आपने देखा क्वेश्चन है। फिर आपने क्या देखा कि ये तो येस नो क्वेश्चन है, आर यू प्लेइंग का जवाब क्या होगा, हाँ या ना, मतलब क्वेश्चन वर्ड नहीं है यहाँ पे, तो आप इफ से जोड़ लेंगे इसको। फिर क्या करेंगे, अब इसको स्टेटमेंट बनाना है। यहाँ आर यू है लेकिन इसे ऐसे बनाना है जैसे यहाँ लिखा हो यू आर प्लेइंग, ठीक। तो यू को कन्वर्ट करेंगे इससे, तो कियारा लड़की है, शी कर दिया हमने, फिर शी के साथ वॉज आएगा, पास्ट में गए ना, बैक शिफ्ट तो करेंगे, she was playing. So he asked Kiara if she was playing. अब इस इफ की जगह आप वेदर का भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों ही सही है। He asked Kiara whether she was playing. अब और एग्जाम्पल्स देखिए, Rahul said can you read English, तो अब हम क्या करेंगे, राहुल आस्क्ड, अब यहाँ भी हाँ या ना वाला जवाब आना है, सो इफ लगाया। अब इसे हम यू कैन रीड इंग्लिश के हिसाब से बनाएंगे, तो यू को चेंज करेंगे जो यहाँ ऑब्जेक्ट होगा, तो ऑब्जेक्ट नहीं है तो आई कर दिया और कैन का कुड कर दिया, if I could read English. Clear. अब हमने ये हटाया और फुल स्टॉप लगाया, ये ध्यान रखिएगा हमेशा। राहुल सेड टू हर, तो हो जाएगा राहुल आस्क्ड हर। अब यहाँ भी विल है तो हम इफ लगाएंगे, फिर हम क्या करेंगे, यू को इसके अकॉर्डिंग चेंज करेंगे, शी, फिर कर दिया विल का वुड, डांस विद। अब यहाँ मी है तो मी को हम किसके अकॉर्डिंग चेंज करेंगे, राहुल के अकॉर्डिंग, तो ये हो जाएगा हिम। फिर है Kiara said what time is it, so Kiara asked या फिर कियारा वांटेड टू नो। अब यहाँ क्वेश्चन वर्ड है तो व्हाट, इसी को हम लगाएंगे, इफ या वेदर नहीं लगाएंगे। व्हाट टाइम ये साथ में रहेगा, इसे आप अलग नहीं कर सकते। व्हाट टाइम, फिर आप लिखेंगे इट और फिर इसको हम बैक शिफ्ट करेंगे, वॉज हो जाएगा, व्हाट टाइम इट वॉज।
फिर है the teacher said what's the matter. So the teacher inquired what, अब हमने इसी से जोड़ लिया व्हाट, फिर द मैटर, और फिर यहाँ इज था तो हमने वॉज कर दिया। क्लियर? अब इम्पेरेटिव सेंटेंसेस, मतलब इंटरोगेटिव सेंटेंसेस बहुत ही आसान है, आप कर लेंगे। अब इम्पेरेटिव सेंटेंसेस में क्या होते हैं? Order, command, request, advice, suggestion. अब इसका जो रूल है, सब्जेक्ट और रिपोर्टिंग वर्ब आप यूज़ करेंगे यहाँ पर आस्क्ड या फिर टोल्ड। तो अब यहाँ दोनों आ सकते हैं, ठीक। आपके डिक्लेरेटिव वाला टोल्ड भी आ सकता है, प्रश्न वाला आस्क्ड भी आ सकता है, बट यहाँ पर उसका सेंस प्रश्न वाला नहीं होगा। आप फिर ऑब्जेक्ट यूज़ करेंगे, ठीक है, और फिर आप यूज़ करेंगे टू। तो जो दैट यूज़ करते थे उसकी जगह आप टू का यूज़ करेंगे। अगर नेगेटिव है तो not to का यूज़ करेंगे, नॉट पहले फिर टू। रिक्वेस्ट है, अब ये समझ में आया कि आस्क्ड कब यूज़ करना है, टोल्ड कब यूज़ करना है। अगर रिक्वेस्ट लगता है तो आस्क्ड यूज़ करेंगे, ऑर्डर लगता है तो टोल्ड यूज़ करेंगे। उसके अलावा अगर क्लियर है कि वो क्या चीज़ है तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं, like ordered, requested, advised, reminded, commanded, forbade, इस तरीके से, और फिर आपको ऑब्जेक्ट यूज़ करना है। एक चीज़ एक्सेप्शन है, आप इस पर ध्यान रखिएगा, सजेस्टेड अगर आ जाए तो आप सजेस्टेड के बाद ऑब्जेक्ट नहीं यूज़ कर सकते, फिर आपको दैट यूज़ करना है। मतलब आप ये नहीं कह सकते ही सजेस्टेड मी, आप बोलोगे ही सजेस्टेड that, फिर आई यूज़ करोगे सब्जेक्ट फॉर्म में। ही सजेस्टेड दैट आई, फिर डू नॉट यूज़ करोगे। ध्यान रखिएगा इस चीज़ का, आपको मैं सेंटेंस दिखाऊंगी। Remove please and all, request है तो प्लीज़ होगा उसमें इन्वर्टेड कॉमास के अंदर, बट आपको उन सभी वर्ड्स को रिमूव कर देना है जो एक्स्ट्रा वर्ड्स हैं, क्योंकि जब आप रिक्वेस्टेड लिख दोगे तो ये क्लियर हो गया कि रिक्वेस्ट था तो प्लीज़ हटा देंगे। अब एक एग्जाम्पल देखिए, my mother said open the door, so my mother asked me. अब मैंने कहा कि रिक्वेस्ट लगे तो आज लगाना, यहाँ टोल्ड भी आप कर सकते हो, it's optional. My mother asked me, यहाँ था नहीं मी, बट हम यहाँ लगाएंगे my mother asked me to open the door. मतलब यहाँ पर आपको ऑब्जेक्ट यूज़ करना है, आपको मैंने यहाँ स्ट्रक्चर दे दिया, इसमें दिख रहा है आपको, तभी आप टू लगा पाएंगे। My mother asked me to open the door. Clear? और कुछ नहीं बदला, ओपन द डोर वैसे ही हमने यूज़ कर लिया। My sister said please shut the door, so my sister asked, या फिर क्लियर है प्लीज़ लगाए तो रिक्वेस्टेड कर दिया, my sister requested me to shut the door, या फिर my sister asked me, my sister asked me to shut the door. So to लगाया और फिर बाकी इस बात को यहाँ लिख लिया, प्लीज़ को हटा दिया। यहाँ बैक शिफ्टिंग की बात ही नहीं हो रही है क्योंकि हम टू या फिर नॉट टू से जोड़ रहे हैं। Our teacher said keep quiet, तो टीचर ऑर्डर करते हैं, our teacher ordered us to keep quiet. Simple. She said don't answer the phone, she told me, don't है तो हम क्या करेंगे अब नॉट टू यूज करेंगे। She told me not to answer the phone. Okay, अगर यहाँ होता she said answer the phone, she told me to answer the phone, अब यहाँ डोंट था तो हमने नॉट टू कर दिया।
The doctor said don't eat sweets. The doctor advised me not to eat sweets. The doctor forbade me to eat sweets. अब यहाँ आप फ़र्क देखिए, क्योंकि फॉरबेड मीन्स मना करना होता है, उसमें नॉट ऑलरेडी इंक्लूडेड है, तो जब आप इस वर्ब का यूज़ करेंगे तो आप सिर्फ टू यूज़ करेंगे, क्योंकि उसने मना किया मिठाइयाँ खाने से, ये बात है। और यहाँ सलाह दी कि मिठाइयाँ मत खाओ, तो advised me not to and forbade me to eat sweets. Clear? अब है she said study harder to pass the exam. तो यहाँ सजेशन है, she suggested, अब यहाँ हम मी नहीं लगाएंगे, मैं बोलूँगी she suggested that I study harder to pass the exam. और अगर नेगेटिव होगा तो I do not ये आएगा। अब है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस के लिए, तो अब इंपेरेटिव सेंटेंसेस आप आसानी से बना सकते हैं। अब एक्सक्लेमेटरी में आते हैं, रिप्लेस सेड या सेड टू विथ। अब जो सेड या सेड टू आएगा रिपोर्टिंग वर्ब, उसे आप किससे रिप्लेस करेंगे ये समझिए। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस में खुशी, दुख, अप्लॉज, वंडर, सरप्राइज, रिग्रेट, ये सभी भावनाएं आती हैं। तो आपको यही बताना है कि किस भावना का प्रयोग किया गया है वहाँ पे, राइट। तो आप अगर देखते हैं कि इन्वर्टेड कॉमास के अंदर कुछ ऐसे वर्ड्स आते हैं, हर्रा। अगर हर्रा आता है that means कि जॉय, खुशी की बात है, तो आप सेड या फिर सेड टू की जगह यूज़ करेंगे एक्सक्लेम्ड विद जॉय। अगर अलास आ जाए तो दुख की बात है, तो आप बोलेंगे एक्सक्लेम्ड विद सॉरो। अगर ब्रावो आ जाए तो एक्सक्लेम्ड विद अप्लॉज। अगर ओह आ जाए तो एक्सक्लेम्ड विद रिग्रेट। अगर व्हाट या फिर हाउ से सेंटेंस बना हुआ है तो आप बोलेंगे एक्सक्लेम्ड विद सरप्राइज। और अगर व्हाट या हाउ से बना है बट उसके बाद समथिंग डिस्गस्टिंग, घिनौनी चीज़ है कुछ, तो आप यूज़ करेंगे एक्सक्लेम्ड विद डिस्गस्ट। और यहाँ जो इन्वर्टेड कॉमाज है इन्हें हटा के आप दैट का यूज़ करेंगे, ठीक है। वापस से आते हैं, फिर से that use करना है। रिमूव इंटरजेक्शंस, इंटरजेक्शंस जो होते हैं लाइक ब्रावो, ओ, ये जो हैं इन्हें आप हटा देंगे क्योंकि आपने पहले ही बता दिया कि कौन सी भावना व्यक्त हो रही है। तो ये जो आपका एक्सक्लेमेशन मार्क है ये भी हट के फुल स्टॉप लग जाएगा, जैसे क्वेश्चन मार्क हटा के फुल स्टॉप लगाया था वैसे ये भी, तो इसे भी हम स्टेटमेंट में कन्वर्ट कर देंगे। तो कुल मिला के हम सबको स्टेटमेंट बना देते हैं Indirect Speech में। Rahul said hurrah we won the match. तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ हर्रा है तो इसे हटा देंगे और बोलेंगे Rahul exclaimed with joy. Okay, Rahul exclaimed with joy, फिर that use करेंगे। अब वी को चेंज करेंगे इसके अकॉर्डिंग, तो ये हो जाएगा दे। अब यहाँ पे ऐसा क्यों है कि हमने वी को दे किया ही नहीं किया, क्योंकि राहुल ने भले बोला बट उसके साथ ग्रुप में और भी लोग थे, सेंस को भी समझना है। अब यहाँ वी है तो हम यहाँ दे करेंगे, ठीक है।
सो दे कर दिया, फिर हमने ये वॉन है मतलब पास्ट इंडेफिनिट है, हम ले जाएंगे पास्ट परफेक्ट में, हैड वॉन कर देंगे, बस बाकी की चीज़ें वैसे ही, तो और रूल्स वैसे ही लगेंगे। He said alas I failed the exam, so he exclaimed with sorrow that, अब अलास को हटा देंगे, आई को चेंज करेंगे इसके अकॉर्डिंग, ये हो जाएगा ही। अब ये फेल्ड अगेन पास्ट इंडेफिनिट ले जाएंगे past perfect, had failed the exam. अब यहाँ आते हैं he said wow what a great idea, तो यहाँ पे वाव को हटा देंगे हम, he exclaimed with surprise that, अब यहाँ से ये जो व्हाट है ये भी हट जाता है, तो व्हाट और हाउ आता है तो वो भी हट जाता है, that it was a great idea, मतलब इसे हमें स्टेटमेंट में कन्वर्ट करना है, स्टेटमेंट में। So what a great idea को हम हटा के बोलेंगे it was a great idea. Okay, अब है आगे she said to him how intelligent you are, तो यहाँ क्या करेंगे, she exclaimed with surprise, क्या बोलेंगे, she exclaimed with surprise that, अब यहाँ यू है तो हम चेंज करेंगे हिम के अकॉर्डिंग हो जाएगा ही। अब यहाँ था how intelligent you are, how को भी हमें हटा देना है तो हम बोलेंगे he was very intelligent, he was very intelligent, मतलब एक नॉर्मल स्टेटमेंट बना दिया हमने। He said bravo you did well, he exclaimed with applause that, you को चेंज करेंगे हम, यहाँ कुछ भी नहीं है तो टू मी समझेंगे, I had done और यहाँ पर वेल भी आएगा। Okay, I had done well. So इसे भी स्टेटमेंट बना दिया, ब्रावो हटा दिया। The man said what a dirty room, the man exclaimed with disgust that the room was very dirty. तो देखिए हमने यहाँ the extra जोड़ा, यहाँ पे what a dirty room था, यहाँ द की कोई जगह नहीं थी, बट जब हम उसके बारे में बोल रहे हैं the room बोलेंगे। फिर हमने वेरी यहाँ पर ऐड किया थोड़ा एम्फेसिस करने के लिए। तो कुछ चीज़ें यहाँ पर आपको ऐड करनी है, कुछ चीज़ें हटानी है, वो आपको सेंस को समझना होगा, बट ले जाना है पास्ट में। क्लियर। अब है ऑप्टेटिव सेंटेंसेस के लिए, मतलब जिसमें हम इच्छा करते हैं, श्राप देते हैं, प्रार्थना करते हैं, to wish, pray, curse, bid, to express desire. ठीक, तो अब देखिए यहाँ क्या करेंगे, सेड या सेट टू जो है रिपोर्टिंग वर्ब उसे चेंज करेंगे विश्ड में, मतलब अगर विश कर रहे हैं तो विश्ड कर दिया, प्रार्थना कर रहे हैं प्रेड कर दिया, बेट कर दिया अलविदा बोलने के लिए, श्राप है तो कर्स्ड कर दिया। इसमें क्या है कि सेंटेंस होंगे मे के साथ, ठीक, ऐसे भी होंगे, मे के साथ भी होंगे। अगर मे के साथ सेंटेंस है, like may you live long, ऐसे सेंटेंस हैं, तो हम जो यहाँ यू है उसको पहले लाएंगे, मतलब सब्जेक्ट को पहले कर देंगे और मे की जगह माइट यूज़ करेंगे। मतलब यहाँ भी जो एक्सक्लेमेशन मार्क है वो हट के फुल स्टॉप होगा, हम इसे भी स्टेटमेंट बना देंगे। I wish I वर, ऐसे वाले सेंटेंसेस के लिए आप हैड बीन का यूज़ करेंगे। प्रेड अगर आता है तो जैसे मैंने बोला कि सजेस्ट में आप डायरेक्टली सजेस्टेड मी नहीं बोलते हैं, सजेस्टेड that बोलते हैं, वैसे ही यहाँ भी आप प्रेड that बोलेंगे। सो प्रेड that साथ में। तो अब यहाँ पे एक सेंटेंस देखते हैं, we said to him congratulations. So we, अब हमने विश किया था तो हम बोलेंगे we wished him congratulations. Okay, ये तो बहुत ही नॉर्मल है। We wished him congratulations, ये बन गया। एक और देखते हैं, he said good morning, we wished, sorry he wished me good morning. तो यहाँ टू मी दिख नहीं रहा है, हमने कर लिया। इसके बाद हमें यहाँ पे ऑब्जेक्ट लगाना है, he wished me good morning या फिर he wished good morning to me, ये भी ऑप्शन है आपके पास। He said good night, तो ये जाते वक्त जब आप किसी को अभिवादन कर रहे हैं, कोई आया है तो आपने विश किया, बट जा रहा है तो आप बेड बोलते हो। So he bade good night, clear. अब यहाँ पर आप ये भी बोल सकते हो he bade, he bade me good night, वो भी आप बोल सकते हो। He said may you live long. अब यहाँ पर क्या है कि प्रार्थना कर रहे हैं तो ही प्रेड, अब प्रेड के बाद आप मी नहीं लगाओगे, आप बोलोगे दैट, ठीक। ही प्रेड दैट। अब यहाँ मे यू है तो आपको क्या करना है, यू को पहले रखना है और यू को हम चेंज कर देंगे ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, तो हो जाएगा आई और फिर मे की जगह might. He prayed that I might live long, क्योंकि प्रे आप प्रार्थना भगवान से करते हैं, ठीक है, तो he prayed that I might live long. She said I wish I were you. She wished that, अब आई को चेंज करेंगे शी के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया कि आई विश आई वर वाले में हम हैड बीन का यूज़ करते हैं। She wished that she had been I, she had been I, मतलब विश हट गया यहाँ से और वर की जगह आपने हैड बीन यूज़ कर लिया। Everybody said God save the child, so everybody prayed that God might save the child. Okay, so everybody prayed that God might save the child. Clear? ये भी क्लियर हो गया। अब आपको Direct speech से Indirect speech बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अब बस जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी के साथ। आपने प्रॉमिस किया था आप इस वीडियो को शेयर करेंगे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप ज़रूर करेंगे। मिलती हूँ आपसे अगले लेसन में, बट याद रखिए Guys कि आपको इस चीज़ की प्रैक्टिस ज़रूर से करनी है। जय हिंद।